हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। English की आज की क्लास में हम Conjunction पढ़ेंगे। यहाँ से आपके कॉमन एरर में क्वेश्चन आते हैं, सीधे सीधे आपको या तो वो ऑब्जेक्टिव में एक नंबर का दे देगा या फिर आपसे दो नंबर में वो आपको दो सेंटेंस इनकरेक्ट करके देता है और आपको करेक्ट करके लिखने पड़ते हैं, ठीक है। ऐसे एडवर्ब से भी आपके इसी टाइप से क्वेश्चन बनते हुए आएँगे, ठीक है। वर्ब से आपके टेंस से जुड़ी हुई कुछ मिस्टेक दे देंगे वो करके और आपको वहाँ पे करेक्ट करनी पड़ेंगी। तो इसके बाद जस्ट मैं आपका टेंस पढ़ाऊँगी और फिर आपके एक्टिव पैसिव और जो आपकी नरेशन है वो सब हो जाएँगे, ठीक है। डायरेक्ट डायरेक्ट वगैरह जो है सब कंप्लीट हो जाएगा, ज़्यादा नहीं बचा है पर थोड़ा बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। अब तो रेगुलर क्लास हो रही है English की, तो सिलेबस के लिए परेशान नहीं होना है। और यहाँ जो एरर मैं करवा रही हूँ ना साथ साथ, ये तो मैंने अलग-अलग टॉपिक आपको पढ़ा दिए हैं, वर्ब, एडवर्ब, एडजेक्टिव, ये सब एक साथ मैं इनको करवाऊंगी। वहाँ सारे आपके सेंटेंस दिए होंगे, वहाँ आपको मैं कोई रूल नहीं बताऊंगी, सीधे-सीधे हम साथ में प्रैक्टिस करेंगे। जहाँ पर जो चीज़, अ, नहीं बताई होगी पहले उसको हम वहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Conjunction क्या होता है? A conjunction is a word which joins two words, clauses and sentences. यानी कि Conjunction क्या है, एक ऐसे शब्द हैं जो दो वर्ड्स को, क्लॉजेस, क्लॉजेस मतलब उपवाक्य होते हैं, ठीक है, और सेंटेंस यानी कि वाक्य, दो क्लॉजेस सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं। कौन? Conjunction, ठीक है। देखिए इसको एग्जांपल से समझिए तब ज़्यादा समझ में आएगा। Mohan and Sohan are reading a book. Mohan और सोहन किताब, एक किताब पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इनको अलग-अलग सेंटेंस तोड़ दूं तो यहाँ से एक सेंटेंस बना सकते हैं, Mohan is reading a book, यानी कि मोहन एक किताब पढ़ रहा है, और Sohan is reading a book, यानी कि सोहन एक किताब पढ़ रहा है। अलग-अलग सेंटेंस बन गया, मोहन एक किताब पढ़ रहा है, सोहन एक किताब पढ़ रहा है। अब दोनों सेंटेंस में क्या है, मोहन भी किताब पढ़ रहा है, सोहन भी पढ़ रहा है। अगर हम इसको एक साथ मिला के लिखें तो क्या बोल सकते हैं कि मोहन और सोहन किताब पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसको किसने जोड़ दिया? और शब्द ने मोहन और सोहन को जोड़ दिया, यानी कि दो वाक्यों को जोड़ने का काम किसने कर दिया? और ने। तो यहाँ पर जो और यानी कि एंड है वही क्या है आपका? Conjunction है, ठीक है। Mohan and Sohan are reading a book, Mohan और सोहन दोनों एक ही काम कर रहे थे ना, इसलिए उनको एंड से हमने जोड़ दिया। नेक्स्ट देखिए, he work hard but he failed. उसने मेहनत तो की थी लेकिन क्या हुआ? फेल हुआ। लेकिन फेल हुआ, बट ने दोनों सेंटेंस को जोड़ा है। अलग-अलग भी सेपरेट सेंटेंस बन जाएंगे, लेकिन हम क्या करेंगे, इनको, अम, एक साथ जोड़ेंगे तब इनमें क्या Conjunction का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर कौन सा Conjunction यूज़ हो रहा है आपका? बट यूज़ हो रहा है, ठीक है। He wrote that he was not coming in July. उसने लिखा कि वह जुलाई में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यानी कि उसने लिखा कि वह जुलाई में नहीं आ रहा, कि शब्द ने जोड़ दिया ना दो सेंटेंस को, यानी कि दो क्लॉज को, तो वो यहाँ पर, यहाँ पर जो दैट है वो क्या है? Conjunction है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? She is intelligent but poor.
वह होशियार है लेकिन गरीब है। अगर यहाँ से अलग अलग बना तो she is intelligent and she is poor, ऐसे बन जाएगा ना, मतलब शी इज़ इंटेलिजेंट, उसके बाद दूसरा सेंटेंस बनेगा शी इज़ पुअर। ठीक है, अब इसमें हमने एंड क्यों नहीं लगाया कि she is intelligent and poor, वह होशियार है और गरीब है। तो देखिए यहाँ पर हम एंड का यूज़ क्यों नहीं किया, हमने बट का यूज़ क्यों किया, तो इसके लिए समझिए, जब दो ए, मतलब एक पॉजिटिव और एक निगेटिव बात आ रही हो तब वहाँ पर हम, अ, बट का यूज़ कर देते हैं, और जब दोनों पॉजिटिव चीज़ें मिल रही हैं तो हम वहाँ पर किसका यूज़ कर देंगे, एंड का यूज़ कर देंगे कि वह इंटेलिजेंट भी है और वह ब्यूटीफुल भी है, तो हम एंड लगा देंगे कि वह होशियार भी है और सुंदर भी है, तो she is intelligent and beautiful. ठीक है, इस तरीके से आएगा। तो मैं आपको यूज़ अभी नहीं बता रही हूँ कि कहाँ किसका यूज़ करना है, मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ कि कैसे सेंटेंस आएंगे आपको वहाँ पर किस तरीके से। अगर आपको वहाँ ये बोला जाए कि आप यहाँ पर Conjunction को छांटिए कि कौन कौन से वर्ड यहाँ पर Conjunction मिल रहे हैं आपको, कहाँ आपको एडवर्ब मिल रहा है, कोई भी एक पैराग्राफ दे दे कहाँ नाउन मिल रहा है, कहाँ प्रोनाउन मिल रहा है, तो आप आसानी से उसको, अ, निकाल सकें। नेक्स्ट आते हैं Conjunction के टाइप पर। तो पहला है आपका कोऑर्डिनेटिंग Conjunction। ये इन दोनों कोऑर्डिनेटिंग और सबऑर्डिनेटिंग को बहुत अच्छे से समझना। जब मैं आपको सेंटेंस पढ़ाऊंगी, सेंटेंस के टाइप आपके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड जब आएंगे वहाँ पर इनका ज़्यादा काम मिलेगा, वहाँ से वहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड में डिफरेंस है वो आप इन्हीं के ज़रिए कर पाएंगे। ठीक है, तो समझ लीजिए कोऑर्डिनेटिंग Conjunction क्या होता है। ऐसे Conjunction दो समान पद वाले वाक्यों को जोड़ेंगे, यानी कि दो ऐसे वाक्य जो अपना पूर्ण अर्थ रख रहे होंगे। ठीक है, उन वाक्यों को जोड़ने का काम कर रहे होंगे आपके कोऑर्डिनेटिंग Conjunction। इसमें आपके कौन से आते हैं, तो ट्रिक है फैन बॉयज़। फैन बॉयज़ में एफ से है आपका फॉर, ए से एंड, एन से नॉर, बी से बट, ओ से और, वाई से यट और सो एस से सो। ठीक है, ये आपके आते हैं कोऑर्डिनेटिंग Conjunction में। इसके अलावा आपका नॉट ओनली बट आल्सो भी आता है, बोथ एंड एंड भी आता है और वगैरह वगैरह। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं इनका यूज़ कैसे आएगा एग्जाम में। तो देखिए फर्स्ट सेंटेंस क्या है आपका जो मैंने लिखा हुआ है, I went to market I bought some books. मैं बाज़ार गया था और मैंने कुछ किताबें खरीदी। ठीक है, बाज़ार गया वहीं पर तो किताबें खरीदनी, तो इसको हम ऐसे भी तो बोल सकते हैं मैं बाज़ार गया था और वहाँ मैंने कुछ किताबें खरीदी हैं। ठीक है, तो इसको अगर English में बनाएंगे सेंटेंस तो क्या बनाएंगे, I went to market and, और वहाँ से किताबें खरीदना तो एंड बॉट सम बुक्स, यानी कि वहाँ मैं बाज़ार गया और कुछ किताबें खरीदी। ठीक है, तो दोनों सेंटेंस समान पद वाले थे, अपना अलग-अलग पूर्ण अर्थ रखे थे। मैंने कुछ किताबें खरीदी, इसका भी पूरा अर्थ निकल रहा है। मैं बाजार गया था, इसका भी पूरा अर्थ निकल रहा है, और दोनों को हमने किससे जोड़ दिया, एंड से जोड़ दिया। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका एंड है ये क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेटिंग Conjunction हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, I like pizza and samosa, ठीक है, मुझको क्या है, पिज़्ज़ा भी पसंद है और समोसा भी पसंद है, दोनों चीज़ें। अगर इसको अलग अलग बनाएंगे तो आई लाइक पिज़्ज़ा, मुझे पिज़्ज़ा पसंद है, आई लाइक समोसा, मैं समोसा को ही पसंद करता हूँ। तो यहाँ पर I like pizza and samosa यानी कि दोनों है, इसलिए समान पद है, समान अर्थ है, इनके बीच में जो Conjunction यूज़ होगा वो कौन सा होगा, आपका कोऑर्डिनेटिंग Conjunction यूज़ होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, he is poor but honest, यानी कि वह गरीब है लेकिन क्या है, ईमानदार है। अब आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा कि एक तो थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट है कि वह गरीब है, यानी कि गरीब होने के बावजूद भी वह क्या है कि ईमानदार है, ठीक है। तो यहाँ पर यूज़ हम क्या करेंगे, एंड का यूज़ नहीं करेंगे, हम यहाँ पर बट का यूज़ करेंगे। तो ये आपको सेंटेंस के अकॉर्डिंग धीरे धीरे नॉलेज आ जाएगी कि कैसे यूज़ करना है। आपके सेकेंड सेम में ज़्यादा कुछ है नहीं, मतलब सिर्फ ये है कि वहाँ पर एरर में आपसे कुछ भी पूछ लिया जा सकता है, ठीक है, या फिर आपसे थोड़ा बहुत फिल इन द ब्लैंक्स में पूछ लिया जा सकता है, क्योंकि प्रॉपर आपका दिया नहीं है, सिर्फ नाउन दिए गए हैं अच्छे से और वर्ब दी गई है, ठीक है। और इसके बाद डिग्री ऑफ कंपैरिजन आपका दिया गया था, बहुत अच्छे से टॉपिक। इसके बाद प्रेपोजिशन और Conjunction अच्छे से नहीं दिए गए हैं उसमें, बस आपको क्या है कि इनकी थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए कि अगर ये एग्जाम में आ रहे हैं और करेक्शन करने को बोल रहा है आपसे कि सेंटेंस करेक्ट करके लिखिए और वहाँ पर इनसे जुड़ी हुई आपको कोई भी एरर मिल रही है तो आप तभी फाइंड कर पाएंगे जब आपने इनको पढ़ा होगा, बिना पढ़े आप नहीं छांट पाएंगे कि हाँ कौन सी एरर मिल रही है यहाँ पर, इसलिए मैं आपको इनको पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो सेंटेंस पे आते हैं, he is poor but honest, यानी कि यहाँ पर बट ने जोड़ा है ना, सेंटेंस दोनों अलग अलग हैं, समान पद वाले हैं, समान अर्थ दे रहे हैं, अपना पूरा पूरा अर्थ दे रहे हैं, और इनको जब जोड़ेगा तो कौन सा Conjunction जोड़ेगा, कोऑर्डिनेटिंग Conjunction जोड़ेगा, ठीक है। Work hard otherwise you fail, कठिन परिश्रम करो अन्यथा क्या हो जाओगे, फेल हो जाओगे। वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, अदरवाइज, अदरवाइज का मतलब होता है अन्यथा, अगर आपको कोई मीनिंग नहीं आती है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, अन्यथा तुम फेल हो जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं सबॉर्डिनेटिंग Conjunction पर। सबॉर्डिनेटिंग Conjunction का काम क्या होता है कि ऐसा Conjunction जो आश्रित उपवाक्य को मुख्य उप, मुख्य उपवाक्य से जोड़ता है, यानी कि एक उपवाक्य ऐसा होगा जो दूसरे वाले पे क्या होगा, डिपेंड होगा, ठीक है। आश्रित उपवाक्य, आश्रय का मतलब होता है किसी दूसरे पे डिपेंड है, यानी कि उसका पूरा अर्थ नहीं निकल रहा होगा जब तक कोई दूसरा उपवाक्य उसको सपोर्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो एक आश्रित उपवाक्य होता है जो किसी मुख्य उपवाक्य से जुड़ा होता है, ठीक है। सबऑर्डिनेटिंग Conjunction के आपके एग्जाम्पल हैं that, if, because, because, unless, lest, then, although, ये सब, ठीक है। ये आपके एग्जाम्पल हैं, फिर से बोल देती हूँ, that, if, because, unless, lest, then और ऑल्दो, ठीक है। तो देखिए इनका कैसे यूज़ होगा, क्या कैसे सेंटेंस आते हैं आपके। He works harder than his friends, यहाँ पर जो then है ये आपने कहीं पढ़ा हुआ है, कंपैरेटिव डिग्री में आपने ये पढ़ा हुआ था then, यानी कि वह अपने दोस्त से ज़्यादा कठिन परिश्रम कर रहा है, ठीक है, अपने दोस्त से ज़्यादा मेहनत कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो दो जुड़ा हुआ है देन, ये आपका क्या है, सबॉर्डिनेटिंग Conjunction है, ठीक है। ही रोट दैट, तो ये पहला वाला ही सेंटेंस जो मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल में, उसने लिखा कि he was not coming in July. उसने लिखा, क्या लिखा, यहाँ पर कुछ ना कुछ तो चाहिए ना जो उसको सपोर्ट करे कि क्या लिखा क्या है भाई, है। तो उसने ये लिखा है कि वह जुलाई में नहीं आ रहा है, तो एक आश्रित उपवाक्य और एक मुख्य उपवाक्य, ठीक है। Ram pass the examination because he work hard. Ram ने एग्जामिनेशन अच्छे से पास किया है क्योंकि उसने क्या किया था, कठिन परिश्रम किया था। तो यहाँ पर जो बिकॉज आपका जुड़ा हुआ ये क्या है, Conjunction है, ठीक है। अब देखिए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देती हूँ। जैसे कुछ आपके Conjunction क्या है जो जैसे आइदर और हो गया, नाइदर नॉर हो गया, तो मतलब आइदर के साथ और आना ही आना है, नाइदर के साथ नॉर आना ही आना है। ऐसे ही नॉट ओनली बट आल्सो, तो नॉट ओनली अगर आपको कहीं भी लगा मिल जाए तो आपको वहाँ क्या लगाना होगा, बट आल्सो लगाना होगा, ठीक है। इस तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं। तो वहाँ पर आपको कैसे देते हैं एरर में, आइदर यू, जैसे फर्स्ट सेंटेंस देखिए, आइदर यू गो और स्टे, या तो तुम जाओ या तुम रुको। अब आपको सेंटेंस में आइदर दे देगा, यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स दे देगा, यहाँ पर आपको भरना होगा कि क्या आएगा, और आएगा, नॉर आएगा, क्या आएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि आइदर के साथ हम किसका यूज़ करते हैं, और का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है आपका, आइदर राम और श्याम इज़ ऑनेस्ट, या तो राम ईमानदार है या फिर श्याम ईमानदार है, ठीक है, या तो राम या श्याम ईमानदार है। तो यहाँ पर आइदर की वजह से यहाँ क्या, किसका यूज होगा, और का यूज होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम नाइदर और नॉर पर। तो नाइदर और नॉर का सेंटेंस देखिए, नाइदर राम और nor Shyam will go to market. Neither Ram nor Shyam, तो नाइदर की वजह से यहाँ पर क्या आएगा, नॉर का यूज़ किया जाएगा। ना तो राम ना ही श्याम बाजार जाएगा, ठीक है। Neither Sita nor Rita is in the room, ना तो सीता रूम में है ना ही रीता रूम में। अब एक चीज़ को याद रखिएगा, यहाँ पर एरर ये और दी जा सकती है आपको, neither Sita nor Rita is. अब यहाँ पर इज आएगा या फिर आर आएगा, तो इसको ध्यान रख लेना, किसी एक की बात हो रही है, ना तो सीता ना तो रीता। अगर यहाँ पर मान लो राम एंड श्याम होता, ठीक है, जैसे आपका पहला एंड वाला जो सेंटेंस था राम और सीता, अगर मैं कर दूं राम और सीता, यानी कि दो लोग हैं यहाँ पर, ये प्लूरल हैं आपस में, इसलिए यहाँ पर अगर आगे जो वर्ब आएगी हेल्पिंग वर्ब, वो सिंगुलर ना के प्लूरल आएगी। यानी कि अगर दो वर्ड एंड से जुड़े हुए हैं, दो नाउन आपके राम और सी-, सीता, रा-, राम एंड सीता जुड़े हुए हैं, तो जो आगे हेल्पिंग वर्ब आनी होगी वो क्या आ जाएगी, आर आ जाएगी, ठीक है। और जब आइदर और नाइदर आ रहा होगा, जैसा कि आप यहाँ सेंटेंस में देख पा रहे हैं, नाइदर सीता नॉर रीता, तो यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब आएगी ये क्या आएगी, आपकी सिंगुलर आएगी, यानी कि इज आएगी, ठीक है।
नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, बोथ और एंड। बोथ और एंड का साथ साथ यूज़ होता है। अगर सेंटेंस में बोथ आ रहा है तो आगे आपको एंड लगाना पड़ेगा, ठीक है। Sita is both intelligent and beautiful. Sita होशियार और सुंदर दोनों हैं, ठीक है। तो बोथ के साथ आपका कि, किसका यूज़ होता है, एंड का यूज़ होता है। अगर मान लो यहाँ पर आपको कुछ और लिखा हुआ मिल रहा है, विच मिल रहा है, दैट मिल रहा है, ठीक है, या बट मिल रहा है, तो आप क्या करेंगे, वो एरर है उसको वहाँ पर मार्क करेंगे, उसको हटा के वहाँ पर एंड का यूज़ करेंगे, ठीक है, एंड आएगा, ठीक है। बोथ के साथ किसका यूज़ करते हैं, एंड का। नेक्स्ट आते हैं नो सुनर देन। तो नो सुनर और देन का तो बहुत ही फेमस है, बचपन से भी ये पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। देन याद रखना, ए एन वाला देन होता है, ई एन वाला नहीं होता है, ठीक है। और इसका अर्थ निकलता है ही था, यानी कि ही था, जैसे मैं पहुंचा ही था कि वह आया, या मैं पहुंचा ही था कि वह चला गया, ठीक है। तो ही था का सेंस निकलेगा, जैसे कि सेंटेंस है आपका, मैं पहुंचा ही था कि वो आ गए या वे आ गए। तो no sooner had I reach than they came, they came, ठीक है। मैं पहुंचा ही था, वैसे ही वो क्या हुए, आ गए। तो ही था का सेंस इसका निकलता है। जहाँ भी आपको नो सुनर देखने को मिले उसके बाद आपको क्या लगाना है, देन लगाना है। और आपको जो क्वेश्चन वहाँ पर एग्जाम में आएंगे वहाँ पर देन लगा हुआ नहीं मिलेगा, या फिर देन की जगह दैट लगा सकते हैं वो, तो तभी तो आप एरर को फाइंड कर पाएंगे कि यहाँ पे कहाँ पे एरर है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम नॉट ओनली बट आल्सो पे। तो नॉट ओनली के साथ हमेशा बट आल्सो आता है, इनको अच्छे से याद करिएगा, जैसे no sooner than, no sooner than, कई बार इसको पढ़िएगा तो याद हो जाएगा। नो सुनर देन यानी कि नो सुनर के साथ क्या आता है, देन आता है। नॉट ओनली के साथ बट आल्सो आता है, नॉट ओनली के साथ बट आल्सो आता है। इसको ऐसे, ऐसे याद करिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट इसका सेंटेंस देखिए, वह न केवल अध्यापक है बल्कि क्या है, विद्यार्थी भी है। वह न केवल अध्यापक है बल्कि एक विद्यार्थी भी। तो he is not only a teacher but also a student, ठीक है। तो नॉट ओनली की वजह से यहाँ पर क्या आया, बट ऑल्सो आया, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ आते हैं, सो दैट। तो सो के साथ हमेशा दैट, दैट का यूज़ होगा आपका। जैसे I will work hard so that I pass, मैं कठिन परिश्रम करूँगा ताकि मैं पास हो जाऊँ। इसकी जो हिंदी निकलती है वो क्या निकलती है, ताकि, ठीक है। सेंटेंस आपको बनाने को नहीं आने हैं, ठीक है, ट्रांसलेशन नहीं है सेमेस्टर में, ठीक है। तो सेंटेंस आपको बनाने को नहीं आएंगे, ट्रांसफॉर्मेशन है जो आपका, मतलब जैसे सेंटेंस मैं आपको पढ़ाऊंगी, पॉजिटिव सेंटेंस है, ठीक है। तो उस जैसे आपका अफर्मेटिव सुने होंगे ना आपने, जिसमें पॉजिटिव रहता है वाक्य, उसको निगेटिव में चेंज कर देना है, ठीक है। और आपका निगेटिव सेंटेंस दे देंगे तो वो इंटेरोगेटिव बनाने को, जैसे मैं खाना खाता हूँ, ठीक है, और इसका अगर निगेटिव करेंगे तो मैं खाना नहीं खाता हूँ। इसका अगर हम, अ, उसमें कर दें इंटेरोगेटिव में, तो बस ट्रांसफॉर्मेशन है, ट्रांसलेशन नहीं है, ठीक है। तो आपसे यहाँ से ये पूछा नहीं जाएगा कि आपको एक सेंटेंस दे दे और आपको सेंटेंस बनाने को कहीं ऐसे नहीं आना है, तो इसलिए परेशान नहीं होगा। मैंने सिर्फ यहाँ हिंदी इसलिए लिखी है ताकि आप लोग जब रिवीजन करें या आप लोग जब नोट्स या पीडीएफ से पढ़ें तो आपको दिक्कत ना हो समझने में, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका लेस्ट और शुड. तो लेस्ट के साथ हमेशा शुड आता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपको लेस्ट लगा हुआ मिल रहा है, आप आंखें मूंद के आगे आपको क्या लगाना है, शुड. यहाँ पर विल या वुड आपको कुछ भी मिले तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए इसका हिंदी क्या, इसकी हिंदी निकलती है कहीं ऐसा ना हो कि, ठीक है। जैसे मैं कड़ी मेहनत करूँगा, कहीं ऐसा ना हो कि मैं फेल हो जाऊँ, ठीक है। तो वही है I will work hard lest I should fail, मैं इतनी मेहनत करूँगा कहीं ऐसा ना हो कि मैं फेल हो जाऊँ, ठीक है। तो कहीं ऐसा ना हो का यहाँ पर मीनिंग निकलता है। जैसे एक सेंटेंस और मैं आपको बता देती हूँ, don't go there lest you should scold, यानी कि वहाँ मत जाओ, वहाँ तुम्हें डांटा जा सकता है, ठीक है। तो जैसे ही आपको लेस्ट मिला वहाँ पर आप क्या लगा देंगे, लेस्ट देखकर ही आप क्या लगा देंगे, शुड का यूज़ कर देंगे, ठीक है। जैसे नो सुनर दिखा तो आप वहाँ पर आगे क्या लगाएंगे, देन लगाएंगे। नॉट ओनली आता है तो बट ऑल्सो लगाते हैं, आइदर आता है तो और लगाएंगे, और नाइदर आता है तो नॉर लगाएंगे, सो आता है तो दैट का यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम एज सून एज, ऐसे बहुत सारे हैं, मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट आपको करा रही हूँ कि जिससे आपका Second Semester में काम चल जाए, ठीक है। तो एज सून एज के साथ आपका क्या लगेगा, कॉमा लगेगा, जैसे ही वह आया मैं चला गया, ठीक है। तो as soon as he came comma I left, ठीक है। तो कॉमा लगाना यहाँ पर ज़रूरी है, ठीक है। जैसे मैं आपको कुछ प्रैक्टिस के लिए दे रही हूँ, दो तीन सेंटेंस मैं आपको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के लिए दे रही हूँ। जैसे फर्स्ट है आपका she is intelligent dash poor, तो यहाँ पर आप क्या किसका यूज़ करेंगे, एंड बट सो दैट में किसका यूज़ करेंगे, तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताना। नेक्स्ट है आपका she is not only laborious dash naughty, ठीक है। तो यहाँ पर नॉट ओनली मिल गया आपको तो आप खुद समझ जाएंगे कि यहाँ पर किसका यूज़ करना है, एंड ऑल्सो बट ऑल्सो या फिर ऑल्सो या फिर बट का, ठीक है। नेक्स्ट है he works hard dash he may pass the exam, ठीक है। तो यहाँ पर किसका यूज़ होना है, इफ़ का या सो दैट का या फिर बिकॉज का, तो आप इस तरीके से इनको देख के करके बताइएगा, ठीक है। और क्लास अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.